Hello student, welcome back once again. आज का टॉपिक है python. python में मैं आपको बताने जाना जा रहा हूँ Rules of variable. Variables के क्या क्या रूल्स है। लास्ट मैंने आपको बताया था कि Variable क्या होता है, व्हाट इज़ variable. Variable उसे कहते हैं जिसमें डाटा को स्टोर किया जाता है और जिसमें डाटा स्टोर होता है, जैसे a is equal to two, two किस में स्टोर है, ए में स्टोर है, तो ए क्या आपका Variable है। और Variable जो होता है वो मेमोरी का नाम भी होता है। लास्ट टाइम मैंने बताया था Variable जो होता है वही मेमोरी का नाम भी होता है। तो ये क्या हो गया, Variable. Variable आप किस किस टाइप का, आप कैसे किस किस तरह का Variable आप लिख सकते हैं वो आपको मैं बताने जा रहा हूँ। Variable के क्या क्या रूल्स हैं, किस किस तरह से आप दे सकते हैं, डॉट रह सकता है या नहीं Variable में, मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Variable जो है name should be meaningful so that are they are easy to remember. Variable क्या होना चाहिए, इज ए मीनिंगफुल होना चाहिए। जैसे मान लिया कि ऐड करना दो नंबर को, तो Variable जो है इस तरह से sum is equal to A plus B दे सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या हो गया, सम हो रहा है। इससे भी नेम से भी पता चल रहा है कि वैल्यू को सम किया जा रहा है, तो मीनिंगफुल हो गया और रिमेंबर करना भी आसान हो गया आपको। ठीक है, नेक्स्ट है variable can, variable name can be of any size, किसी भी साइज का Variable नेम हो सकता है। थर्ड जो है variable name should begin with letter और अंडरस्कोर। Variable नेम जो स्टार्ट करेंगे आप, या तो लेटर से स्टार्ट करेंगे इस तरह से, या तो पहले या अंडरस्कोर के साथ भी स्टार्ट कर सकते हैं इस तरह से। ठीक है, इज इक्वल टू मान लिया फाइव दे दिया यहाँ इस तरह से, ए इज इक्वल टू नाइन, तो किस में स्टोर है, ए नाइन में स्टोर है, और फाइव किसमें स्टोर है, बी में स्टोर है। इस तरह से Variable नेम दे सकते हैं। थर्ड में, फोर्थ में कह रहा है variable name should can character A to Z या A to Z capital letter हो सकता है, या तो जीरो नाइन एंड अंडरस्कोर का यूज़ करके आप Variable नेम बना सकते हैं। जैसे कहने का मतलब है, सबसे पहले आप स्मॉल लेटर का यूज़ करने तो बता दिया कि ये ए बी करके भी यूज़ कर सकते हैं। दूसरा ए बी सी बी करके आप Variable नेम यूज़ कर सकते हैं, जेड तक का यूज़ कर सकते हैं। थर्ड है, अगर आप ए टू अगर नंबर ए, ए लेटर भी यूज़ कर रहे हैं और नंबर भी यूज़ करके आप Variable नेम दे सकते हैं। ए टू में क्या स्टोर है, नाइन। अब मैथ पढ़े होंगे तो R one is equal to two लिखते होंगे इस तरह से, तो आर वेर ए कैरेक्टर हो गया और वन क्या हो, नंबर हो गया। और इस तरह से भी नंबर अगर आप सपोज दैट अंडर स्कोर की बात करते हैं तो अंडर स्कोर में इस तरह से देते हैं। मान लिया कि किसी का नाम है रेहान, रेहान खान, रेहान खान लिखना है तो आपका ये Variable हंड्रेड परसेंट वैलिड नहीं है, ये इनवैलिड Variable है। तो इसलिए वैलिड करने के लिए आपको बीच में अंडर स्कोर का यूज करना होगा। खाली जगह ब्लैंक स्पेस देकर आप Variable नहीं बना सकते, इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा कि ब्लैंक जगह है जहाँ पे, वहाँ पर अंडर स्कोर का यूज़ करके आप Variable बना सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है Variable are case sensitive, example total and total एक है स्मॉल लेटर में और दूसरा है कैपिटल लेटर में। तो कह रहा है कि Variable जो है टोटल स्मॉल लेटर में लिख रहे हैं जो आप, और कैपिटल लेटर में दोनों सेम नहीं है। अगर आप टोटल वैल्यू स्टोर केस में टोटल मान लिया जाए 280 है, ठीक है, सपोज दैट 280 किसमें स्टोर है, टोटल में वैल्यू स्टोर है। तो क्या प्रिंट जब करवाएँगे तो प्रिंट कराते तब टोटल कैपिटल लेटर में नहीं लिखेंगे आप, टोटल स्मॉल लेटर में ही लिखेंगे, क्योंकि इसमें डाटा स्टोर है तो इसी को प्रिंट कराना होगा आपको, ध्यान रहे। ये इसलिए कह रहा है कि Variable जो है स्मॉल लेटर लिखे तो आप स्मॉल ही लेटर में प्रिंट करवाएँगे। अगर कैपिटल लेटर में स्टोर कराएँ डाटा को, वैल्यू को, तो कैपिटल लेटर वाला ही प्रिंट कराएँगे, ध्यान रहेगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है always remember that name should not be keyword. Always remember that variable name should not be a keyword such as else, print, if. Variable name जो होगा, आप ए जो लेते हैं, ए इक्वल टू नाइन लेते हैं तो किसमें स्टोर, लेकिन ए, ए जो लेते हैं ठीक है, राइट है आपका, बट ये प्रिंट और एल्स ये सब नहीं ले सकते क्योंकि कंप्यूटर में ऑलरेडी ये सब कीवर्ड है। जो जो सॉफ्टवेयर बनाया हुआ है ये प्रिंट एल्स if ये, ये सब क्या है, ऑलरेडी एक बिल्ट है एक सॉफ्टवेयर में कीवर्ड के नाम से। तो आपको ये सब variable as a variable use नहीं करना। अगर आप लेते हैं तो एरर शो करेगा ये else print if, else print if और है डबल फ्लॉट, ये सब आपको Variable नेम नहीं लेना है। फ्लॉट ये सब जो है कीवर्ड है, ये सब आपको एज ए Variable use आपको नहीं करना है, ठीक है। कीवर्ड जो कंप्यूटर में कीवर्ड जो दिए गए हैं वो कीवर्ड का use as a variable use नहीं करना है, वो आपको बुक में मिल जाएगा, बहुत सारे कीवर्ड हैं। एक एग्जाम्पल में आपको यहाँ पे देखेंगे आप यहाँ पे कि Variable ये वैलिड Variable है, ये इनवैलिड Variable है। देखिए यहाँ पे स्पेस खाली जगह दिया हुआ है, ठीक है, स्पेस दिया हुआ है, लेकिन आप ऐसा अगर करते तो ये रॉन्ग है आपका। और यहाँ पे देखिए स्पेस के जगह पे अंडर स्कोर यूज किया गया, इसलिए राइट है ये। यहाँ पे अगर आप क्लास स्टूडेंट लिखते हैं, यहाँ पे स्टूडेंट और बीच में यहाँ पे गैप है, ब्लैंक स्पेस है, तो आपका ये रॉन्ग हो जाएगा। और ये क्या होगा, देखिए बीच में क्या है, ब्लैंक स्पेस नहीं दिया गया एज ए Variable, यहाँ पे क्लास स्टूडेंट है तो यहाँ पे एक राइट है ये, क्योंकि अंडर स्कोर का यूज किया गया। यहाँ पर आप नंबर और कैरेक्टर दोनों यूज़ कर रहे हैं, बट यहाँ पे बीच में क्या स्पेस दे दिया, खाली जगह, तो ये Variable नहीं है सही, ये क्या होगा, इनवैलिड हो जाएगा। और ये क्या है आपका सही है, क्योंकि एज ए Variable आप यूज़ कर रहे हैं तो नेम अंडर स्कोर और वन का यूज़ करना होगा, या तो आप ऐसे भी दे सकते हैं, इस नेम यहाँ पे बिना स्पेस का वन देंगे आप तो आपका राइट होगा। डॉट यूज़ नहीं करेंगे, जैसे सपोज दैट टोटल लिख रहे हैं और डॉट कर दिया, ये भी आपका वैलिड नहीं माना जाएगा, ठीक है। डॉट का भी यूज नहीं करना है। अंडर स्कोर का कंप्यूटर में ज़्यादा एज ए Variable यूज़ करेंगे आप, ठीक है। Thank you so much for watching. अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, थर्ड थर्ड साथ ही साथ आप नोटिफिकेशन पे ज़रूर प्रेस कर दें। और वेरिए व्हाट इज़ Variable के बारे में जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया गया है, वहाँ से भी आप समझ सकते हैं। और साथ ही साथ अपने कॉपी पर लिखने की कोशिश करें, पूरे जो लिख ले उसके बाद समझना बहुत ज़्यादा आपको आसान हो जाएगा। Thank you so much for watching.